पूरिया चंब पूरिया चंब वो ऐसे तो जनता बहुत समझदार है और वो अपना भला बुरा खुद भी समझ सकते हैं जैसी परिस्थितियां है आज देश में हमारे जो बड़े जो नेतर तो कर रहे हैं आज देश का उन्हें भी चिंता है और चिंता इसलिए भी है क्योंकि जनता हमारी है राष्ट हमारा है और इसमें कोई दुखी होगा कोई परिशान होगा तो उसमें आगे परिशानी सबको होने वाली है इसलिए सरकार ने जो आवाहन किया प्रधानमंतिरी जो आवाहन किया उत्तर प्रदेश में योगी जिन जवा आवाहन किया है उस आवाहन का लाब लोगों को मिल रहा है लेकिन अभी बहुत कुछ लोग ऐसे हैं जो जिनकी परिस्थितियां उतनी अनकूल न होने के कारण उन्हें थोड़ा कठिनाई का रास्ता भी देखना पड़ रहा है जैसे ह हमारे हां मजदूर लोग आए और मजदूरों के पास आज खाने को रोटी नहीं है तो विचारे पलाइन कर रहे हैं उन पलाइन करने वाले जो मजदूर हैं उनको भी अगर ये विवस्था देने का संकल्ब सरकारें करें जैसे आज के जिरिवाल जी ने किया है ऐसे के पूरी है सरकार कहीं भी छिपावा नहीं रखना चाहेती है क्योंकि सरकार की भावनाओं को हम समझते हैं लेकिन इतना बड़ा जो जन समुदाय है इस जन समुदाय को सब तरह से समझा पाना कर पाना वो थोड़ी कठिनाई का मार्व दिखाई देता है बाकी देश में कमी क सांतना देते हुए धैरी देते हुए उत्सा बर्धन भी कर रहे हैं कि आप अपने घरों में रहेंगे आज कल नौरात्रे हैं और नौरात्रों में मा का अनुस्थान चल रहा है सब के घरों में चल रहा है लग भग लग लग तो यह जो अनुस्थान है इनमें भक्षा भक् प्रिणाम है लेकिन अब लोग आज कल तो जो लोग सुरापान करते हैं रोज वो भी नौरात्रों में बंद कर देते हैं गलत सलग जो चीज़ां खाते हैं वो भी नौरात्रों में बंद कर देते हैं तो इन सब नहीं डर से नहीं हमको साहस उटाना पड़ेगा और अपने करतब के साथ जो दिसा निदेश किये जा रहे हैं उन दिसा निदेशों का पालन करते हुए अपने घर में रहें और अपने घर में ही उजा करें पाठ करें खाएं बनाएं आपस में चर्चा करें कभी-कभी ऐसा हो लोग कहते हैं मारे टाइम नहीं मिलता सवेरे से साम तक बच्चे कई वार अपने पिता को रात देखी नहीं पाते कि मारा पिता कौन है क्योंकि सवेरे जल्दी चला गया रात में देर से आया तो बच्चे सो जाते हैं तो इसलिए महिनों 15 दिन एक हफ्ते तक अपने पिता का धर्शन नहीं हो पाता है तो इस बहाने को ये मान कर चलना चाहिए कि अगर ये औसर इस तरह का मिला है तो आज परिवार के बीच हम को रहने का थोड़ा आउसर मिलेगा एक दूसरे को समझने का आउसर मिलेगा सब कुछ सरकार के मत्थे कि नहीं मड़ा जा सकता है हमारी एक न्यूटि है हमार भी कोई कर्तब है हमारे भी कोई और ऐसास हैं जुनको हमेख़ सब के बीत में बाठना चाइए जैसे आज कल की वेस्ता है तो भनी साथ bizi लोग हैं कई तो अभी भी जैसे मनुस्यता के लिए बहुत बड़ा एक तरह से धोका भी है और यह पाप भी है आज तो खुल करके लोगों को सामने आना चाहिए और मैं कहता हूँ जो थोड़ा सा ऐसे परिवार हैं जो अपने खाने के अलावा अपने भोजन के अलावा चार परिवारों का अगर पालन कर सकते हैं नहीं अकेले कर सकते तो चार लोग गुड बना के करो एक एक गुरूप छोटा छोटा ददस पंदरा पंदरा परिवारों की जिम्मेदारी ले ले कि भोजन हम देंगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भूखा रहेगा देश में सब को रोटी मिल सकती है लेकिन पैसा बैंक में पड़ा है या नंबर दो का पड़ा हुआ है लोग खर्चा नहीं करना चाहेते हैं उसे और कोरोना की बिमारी ऐसी है आज हर कोई धरा रहा है डर रहा है चाहे किसी के पास बहुत बड़ी संपत्ति है चाहे किसी के पास बहुत बड़ा मकान है चाहे किसी के पास बहुत बड़ा ब्यापार है चाहे किसी के पास बहुत बड़ी फैक्टरी है चाहे किसी का बहुत बड़ी अपरोज वाली दिशा है सब कुछ आज सूना और अधूरा पड़ा हुआ है हर आदमी को लगने लगा है कि मेरी जिंदगी है मेरी जिन्दगी बचेगी तो मेरा सब कुछ बचेगा मेरी जिन्दगी ही नहीं बचेगी तो मैं क्या बचूंगा या मेरा क्या बचेगा इसलिए आज आवशकता है कि हर व्यक्ति को अपने को बचाना है अपने को पूरी तरह से जब आप बचा पाएंगे तो आप दूसरे के भी मदद कर पाएंगे तो इसलिए जो सरकार ने का कि घर में रहे लोगडाउन कर दिया इसलिए कि आपको जेल में रखना इसलिए नहीं किया आप सुरक्षित रहें इसलिए किया है तो अगर आप अपनी सुरक्षा को सरोपरी मानते हैं तो फिर सरकार की कही हुई बात को भी हमको सरोपरी लेना चाहिए अगर थोड़ा सा भी हम गलती करते हैं और गलती का परिणाम फिर हम यह कहले नहीं भोगेंगे कोई और भी भोगेगा उसको उसमें चाहएं सरकार की चूप मानें झाया की बैवस्था की चूप मानें कुछ चूप ये हुई कि जब बाहर से लोग आ रहे हैं जहाजों से आफ भुला रहे हैं सबको वापस आ रहे हैं लोग और जो भी बाहर से आ रहा है उसको जगे जगे के हवाई एड़ों पर ना पहुचा करके उनको एक हवाई एड़ा निस्चित कर देते हैं कि जो बाहर से जहा जाएंगे वो उसी हवाई एड़े पर उतरेंगे और वहीं पर उनकी व्यवस्था कर दी जाती है तो मुझे लगता है कि ये इतनी बीमारी ना पढ़ती जो पूरे देश बर में आज फैल रही है कहीं दो केस कहीं पांच केस कहीं दस केस कहीं कुछ कुछ और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पता होते सोते भी नहीं बताना चाहते चुपचाव अपने घर चले गए वहां दस लोगों से मिले बैठे और दसों को विमारी फैला दी तो इस तरह से ये थोड़ी हमको कमी जरूर लग रही है कि जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनको एक जगह ही एक हवाई एड़े पर ही व्यवस्था देनी चाहिए कि आप यहां उतरो और यहां उतर करके फिर उनका चेक अप हो तो चेक अप करने वाले लोग भी सुरक्षा से चेक अप कर पाते और इतनी मारा मारी नहीं होती